मेरा शीबा इन्हों कुत्ता अस्वस्थ महसूस करने लगा, अपना खाना नहीं खा रहा था और यहां तक की उल्टी भी कर रहा था। इसलिए मैं उसे पशुचिकित्सक के पास ले गया। पशुचिकित्सक ने उसकी जांच की और पूछा कि क्या हाल ही में कुछ असामान्य हुआ है क्योंकि ऐसा नहीं लगता कि यह गर्मी के कारण हुआ हो। फिर मुझे याद आया, दो दिन पहले एक पडोस की बिल्ली हमारे आंगन में आ गई थी और उसे भगाने की कोशिश में मेरे कुट्टे को खरोंच लग गई थी। जब मैंने यह बात पशुचिकित्सक को बताई तो उन्होंने कहा, यही कारण हो सकता है। ऐसा लगता है कि अगर कुछ कुट्टे बिल्ली से हार जाते हैं, तो वे मानसिक रूप से परेशान और शारिरिक रूप से बीमार हो सकते हैं। शायद बिल्ली से हारने के कारण मेरे शीबा इनुके गौरफ को ठेस पहुँची हो। पशुचिकित्सक ने उसे भेतर महसूस करने में मदद करने के लिए हमें कुछ दवाए दी। हो सकता है कि यह सिर्फ सदमे से ज्यादा कुछ ना हो। मुझे एहसास हुआ कि इनसानों की तरह कुट्टों की भी भावनाएं आहत हो सकती हैं। जब मैंने उन दोस्तों को बताया जिनके पास कुट्टे हैं तो उन्होंने कहा बिल्लिया हमेशा जीतती हैं। मेरे मित्र ने यह भी बताया कि उनकी बिल्ली छिपने की जगों से अचानक छलांग लगा कर उनके कुट्टे को डरा देती है। मेरी शीबा इन्हों आमतोर पर बहुत बहादुर और मजबूत दिमाग वाली है। लेकिन बिल्ली से हारने से उसे सचमुच सद्मा लगा होगा और उसके गौरफ को ठेस पहुची होगी। मैं उससे कह रहा हूँ, आए अधिक आराम से जीने की कोशिश करें।